फ्रेंड्स, काफ़ी सारे पौधे prmanently ऐसे हैं कि हम आसानी से उसको लगा सकते हैं। अगर एक पैसा खर्चा ना करना चाहें तो ऐसे भी लगा सकते हैं। ऐसे ही हमने काफ़ी सारे पौधे लगा रखे हैं फ्रेंड्स, जो आपसे शेयर करेंगे कि जिसमें कि ये मनी प्लांट्स हैं फ्रेंड्स। देखिए, कटिंग से आसानी से लग जाता है और हमेशा बना रहता है, कभी आप न चाहें तो आपके यहाँ से ये ख़त्म नहीं होता है। और इसके जो है देखिए रहने से शुभ माना जाता है कि ये मनी का स्रोत होता है, क्योंकि ये ऑक्सीजन जो है 24 घंटे देता रहता है, ऑक्सीजन को शुद्ध करता है। तो इस वजह से ये, ये फ्रेंड्स शरीर स्वस्थ रहता है तो मनी का स्रोत बनता है। दूसरा फ्रेंड्स ये है जेट प्लांट्स, इसको भी बहुत शुभ माना जाता है। और ये देखिए इजली कटिंग से लग जाता है और इसको मेन डोर के सामने ऊपर छत पे रखना चाहिए, मानते हैं कि बहुत शुभ होता है ये। ये अभी का कुछ दिन पहले हमने लगाया है फ्रेंड्स। देखिए इसके बढ़िया बोनसाई भी तैयार कर सकते हैं, इतना जल्दी ये growth करता है फ्रेंड्स। देखिए कुछ दिन ही हुआ हमने कटिंग से लगाया था और इजली लग गया। और ये कहीं से भी ले सकते हैं, अगर ख़रीदना ना चाहें तो बहुत जगह लोगों के यहाँ मिल जाता है। और ये है तुलसी, हमारी श्यामा तुलसी फ्रेंड्स की तुलसी तो लगानी ही चाहिए, आस्था है तो भी या नहीं है तो भी, क्योंकि ये जहाँ रहती हैं वहाँ के 200 मीटर तक की दूरी तक ये ऑक्सीजन को शुद्ध करती रहती हैं और 24 घंटे भी ऑक्सीजन देती रहती हैं। और ये हैं कि medicinel गुण भी काफ़ी होते हैं फ्रेंड्स, जो कि हम काफ़ी सारी जो है बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं यूज करके। और ये जाटा ये जाटामासी का पौधा फ्रेंड्स, ये अपने आप निकल आता है और दिमाग के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। और ये पत्थर चूर का पौधा है फ्रेंड्स, कोई पत्थर चट्टा कहता है, काफ़ी सारे नाम हैं इसके, जो कि पथरी तक गला देता है और गैस, पेट दर्द और काफ़ी सारी बीमारियों में ये यूज कर सकते हैं। एक बार लगा दीजिए और ये कभी जाता नहीं है फ्रेंड्स, इजली लग जाता है, पत्तियों से ही प्लांट्स बनते हैं। और ये देखिए घुइयाँ फ्रेंड्स है, जो हमें हम लोगों को तो बहुत पसंद है, मैं बहुत आ, सारे गमले में लगा रखे हैं इसको। ये घुइयाँ की पत्ती में भी काफ़ी सारे विटामिन्स होते हैं फ्रेंड्स, जो देखिए लगाने में तो बहुत आसान है, आप कहीं भी लगा दीजिए एक बार और ये growth करता रहता है। काफ़ी सारे पौधे एक से ही बनते रहते हैं और देखिए पसंद भी ज़्यादातर सबको होता है, तो इस वजह से फ्रेंड्स हम काफ़ी सारी घुइयाँ लगा रखे हैं। ये केवल ये सर्दियों में फ्रेंड्स थोड़े कम पत्ते निकलते हैं, बढ़ते नहीं हैं जल्दी, बाकी हर सीजन में ये काफ़ी सारे पत्ते इसमें से निकलते हैं। ये है गिलोय का पौधा फ्रेंड्स, देखिए कितना growth किया है। और ये देखेंगे कि किस तरीके के डिब्बे में, छोटे से डिब्बे, दो लीटर के डिब्बे में कटिंग में लगा हुआ है, आधे ऊपर से काट दिया है हमने डिब्बा और फिर भी चार पाँच साल से इसी में ये growth कर रहा है। और देखिए ये इसमें पानी डालिए ना डालिए, देखिए कितनी सी मिट्टी है और कोई खाद ना डालिए फिर भी देखिए कितना ये growth करता है और फ़ायदे तो अनेकों हैं फ्रेंड्स इसके।
ये है हमारा मोगरा फ्रेंड्स। देखिए मोगरा भी हम जो है बरसात में कटिंग से लगा सकते हैं फ्रेंड्स, इजीली लग जाता है। और देखिए इसमें फूल भी कितने लगते हैं। और इसका जो है खुशबू तो पूरे गार्डन में जो है आता रहता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है अजवाइन का पौधा, जो ये भी कटिंग से इजीली लग जाता है और काफ़ी सारी जो है पेट की बीमारियों में ये काम आता है। अगर यूज करेंगे तभी पता चलेगा फ्रेंड्स से कि ये कितना फ़ायदेमंद है ये, इसकी पत्तियाँ। और ये आसानी से बना रहता है आपके यहाँ। ये है अदरक फ्रेंड्स, अदरक तो हर साल में एक बार जो है लगाना पड़ता है, एक बार ज़रूर लगा लगाना पड़ता है इसको। और ये है मीठी नीम का पौधा फ्रेंड्स की, देखिए ये आसानी से इसके बीज से भी हम grow कर सकते हैं। और ये देखिए ये है मरुआ तुलसी फ्रेंड्स, ये तो इस इनकी खुशबू तो पूरे गार्डन में ज़रा सा आप हिला दीजिए अब बर बस जो है फैल जाता है और अपने आप भी खुशबू आता रहता है। और इससे भी एक ही पौधा था फ्रेंड्स, अब कई पौधे हमारे पास हो गए हैं। और ये गुड़हल फ्रेंड्स देखिए कटिंग से ही ऐसे कटिंग किया था तो लगा दिया था, कितनी आसानी से ये लग जाता है, कभी भी लग जाता है, बरसात में ज़्यादा अच्छे से लग जाता है, पर ऐसे भी ये गुड़हल बहुत औषधीय गुण भी इसमें होते हैं। और ये सदाबहार फ्रेंड्स, ये तो देखिए एक बार लगा दीजिए तो जाता ही नहीं है, कहीं ना कहीं इसके पौधे निकल ही आते हैं। और इसमें भी काफ़ी सारे medicinel गुण होते हैं फ्रेंड्स। और ये एलोवेरा देखिए, एलोवेरा का तो कुछ कहने नहीं कि एलोवेरा में इतने सारे गुण हैं फ्रेंड्स कि जो है हम गिनते रह जाएंगे। और ये सारे पौधे फ्रेंड्स prmanently होते हैं, जो कि एक बार आप लगा दीजिए और लगा रहता है आपके गार्डन में हमेशा ये इजीली। और ये फ्रेंड्स गुलाब है, जो कि इसके भी काफ़ी सारे medicinel गुण होते हैं फ्रेंड्स। और ये इसके फूल भी काफ़ी यूज में आता है और देखिए देखने में भी सुंदर लगता है। आप गार्डन में जाइए अपने तो देखकर ही मन खुश हो जाता है और खुशबू तो आते ही हैं। और चाहे तो अनेकों जो है medicinel इसमें गुण होते हैं कि केवल पता होना चाहिए हमें यूज करने के। एक एक पौधे फ्रेंड्स काफ़ी महत्व के होते हैं जो हम अपने गार्डन में ये सब इजीली देखिए कटिंग से कटिंग किया था और इसी से हमने बस ऐसे ही आ, लगा दिया और ये देखिए कितनी आसानी से लग गया फ्रेंड्स। तो ये सारे पौधे फ्रेंड्स ज़रूर लगाने चाहिए और ये कोई ज़रूरी नहीं है हम खरीद कर ही लगा सकते हैं। आसपास जो है काफ़ी लोग लगाए रहते हैं, जिसमें से हम एक दो पौधे लेकर कटिंग लेकर। और ये हमारा अपराजिता का देखिए फ्रेंड्स कितना growth किया हुआ है। अपराजिता के भी अपने बहुत सारे फ़ायदे हैं।
और ये हर सिंगार का पौधा फ्रेंड्स, जो कि चौदह रत्नों में एक रत्न इसको माना जाता है, जो समुद्र से निकला था। और इसके अब अब जो है सर्दियों में ये काफ़ी फूल इसमें निकलेंगे। और देखिए डिब्बा टूटा हुआ है, फिर भी इसका growth फ्रेंड्स देख सकते हैं। हमने कितने लोगों को इसे कटिंग दी है और कितने लोगों ने लगाया है। और ये साइटिका और ये गठिया बात रोग वगैरह में स्वेलिंग हो या दिमाग के लिए भी इसके काढ़े बहुत फ़ायदेमंद होते हैं फ्रेंड्स। ये सारे ऐसे प्लांट्स हैं फ्रेंड्स की फ़ायदे इनके बहुत हैं और पर हम चाहें तो ये पैसा बिना खर्च किए इनको लगा सकते हैं। और ये देखिए तुलसी निकल आती हैं, हम कहीं ना कहीं छोटे डिब्बों में लगा देते हैं जो कि ये आसानी से जो है लग जाती हैं और इनके फ़ायदे तो जो है कहना ही क्या है फ्रेंड्स। ऐसे ही बहुत सारे पौधे हैं फ्रेंड्स जो हम लोग इजली जो है बिना एक पैसे खर्च किए भी लगा सकते हैं। और ये एक साल लगाइए और जो है एक साल या उससे भी ज़्यादा या सालों साल बना बना रहता है पौधा आसानी से। इसके साथ कुछ देखिए सब्जियां भी जो लगाते हैं उसमें खुद से ही बीज तैयार कर सकते हैं और इजली grow कर सकते हैं। कुछ पौधों का तो बीज अपने आप बनकर और झड़ता रहता है और देखिए पौधे सारे निकलते रहते हैं और सारे पौधों के अपने अलग ही बेनिफिट्स हैं फ्रेंड्स। ये जैसे सेम की पत्ती है, सेम की पत्ती चाहे जैसी झुर्रियाँ या छाई वगैरह चेहरे पे दाग धब्बे हो जाते हैं उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके पत्तियों का रस लगाना होता है।